हेलो फ्रेंट्स वेल्कम टु एब्रीवन इन माई यूट्यूब चैनल रंजन सर्ट रिपल एसस एट येट फ्रेंट्स मैं आप लोग के लिए फिर से एक नया वीडियो ने करते यार हूँ गंगा नदी के किनारे बसे प्रमुख नगर या सहर तो इसके लिए एक ट्रीक है फ्रेंट्स काना बाप हवाई बेक से भागे तो फ्रेंट्स अगर आपको ये गंगा नदी के किनारे बसे प्रमुख नगर के नाम की जनकारी चाहिए तो हमारे वीडियो में लाश्ट तक बने रहे अगर वीडियो आधा से पहुच करके देखते हैं तिस परकार की आधा थित्तर आधा बटेर यानि आधे ज्यान वाला ब्यक्ती कहीं भी सक्सेस नहीं होता अगर आपको देखना ही है तो पुरब फूल देखिए और नहीं देखना है तो मत देखिए क्योंकि आधा थित्तर आधा बटेर का काम मत कीजिए तो द्यान दीजेगा फ्रेंस आप लोग के लिए मैंने बनाया है काना बाप हवाई बेक से भागे तो काना का मतलब क्या होता तो काना का मतलब होता है कानपूर कानपूर जो है गंगा नदी के टट पिर है और बाप का मतलब होता है फ्रेंस बकसर उसके बाद है पा का मतलब पटना उसके बाद है फ्रेंस हा का मतलब हरी द्वार उसके बाद है बाग का मतलब बारा नसी उसके बाद चलते हैं इ का मतलब इलाहाबाद इलाहाबाद उसके बाद चलेंगे नेक्स बेग बेग का मतलब फ्रेंस होता है बेगु सराई बेगु सराई जीला जो है बिहार में है उसके बाद सेख का मतलव क्या होता फ्रेंस तो सेख का मतलव साहेब गंच उसके बाद है भागे भागे का मतलव होता है फ्रेंस भागल पूर तो इस परकार से देखे एक दो तीन चार पांच और चार नौ नौ नगर का नाम याद हो गया इस ट्रिक के मादे हम से कीप गंगा नदी के किनारे पे ऐसे नौ नगर का नाम इस ट्रिक के मादे हम से याद हो गया तो फ्रेंड्स वीडियो कैसा लगा हो मुझे अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए क्योंकि ऐसे ऐसे वीडियो प्रती दिन हमारे चैनल पे लोड होते रहते हैं और आप लोग के लिए ओप योगी सीध होगी तो साथ ही साथ बेल आइकन को भी दवाना न भूले जिससे की आपको हर एक वीडियो अपलोड करते से मैं आपको नोटिफिकेशन मिल सके थैंक्स पूर यू वाचिंग